दोस्तों, एक रिलेशनशिप तभी कामयाब होता है जब उसकी नींव भरोसे पर टिकी हो और जब ये भरोसा ज़रा भी डगमगाता है तो इसका अंजाम बहुत ही भयानक और कभी-कभी बहुत जानलेवा भी हो सकता है। ऐसा ही कुछ पिछले दिनों malaysia में हुआ, जहां एक मॉडल ने अपने बॉयफ्रेंड को चाकू से घोंपकर मार दिया, वो भी बस ज़रा सा शक होने पर। आखिर इस केस की कहानी क्या है? आखिर वो कौन सी बात थी जिसकी वजह से मॉडल ने अपने बॉयफ्रेंड को मौत के घाट उतार दिया? तो चलिए शुरू करते हैं इस केस की कहानी के बारे में। यकीन मानिए, पूरी कहानी सुनने के बाद आप चौंक जाएंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया, ये कहानी malaysia की है। सुबह के लगभग नौ बज रहे थे, तभी malaysia के कुआलालंपुर में स्थित साइबर जया हॉस्पिटल में एक इमरजेंसी कॉल आती है। ये कॉल हॉस्पिटल के इमरजेंसी डिपार्टमेंट से की गई थी। पुलिस के पास कॉल करने वाला स्टाफ बताता है कि सुबह के लगभग सात बजे एक युवक को लड़की हॉस्पिटल में लेकर आई थी। उसके हाथ और बॉडी से बेतहाशा खून बह रहा था। डॉक्टर के मुताबिक उस युवक की स्थिति बहुत ज़्यादा गंभीर थी। डॉक्टर द्वारा उसे बचाने की भरपूर कोशिश की जाती है, यहाँ तक कि उसे 30 मिनट तक सीपीआर देकर भी बचाने का प्रयास किया जाता है, लेकिन सभी कोशिशें नाकाम हो जाती हैं और लगभग सात बजकर पच्चीस मिनट पर उस आदमी को मृत घोषित कर दिया जाता है। इस जानकारी के बाद पुलिस वाले हॉस्पिटल पहुंचते हैं और बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। इसके अलावा लड़के की पहचान करने के लिए भी कोशिश शुरू कर दी जाती है। शुरुआती जांच में ही पता चल जाता है कि मरने वाले व्यक्ति का नाम GawsiganVicneswaran है। पुलिस के द्वारा जुटाई गई जानकारी के मुताबिक गौशिगन पेशे से एक फोटोग्राफर था। एक फोटोग्राफर से किसी की क्या दुश्मनी हो सकती है और उसे कोई इतनी बेरहमी से कैसे मार सकता है? इसी बात का पता लगाने के लिए पुलिस अपनी जांच शुरू करती है। इसी जांच में पुलिस के सामने एक part time model Tami Anand का नाम सामने आता है। कुछ सोर्सेस के मुताबिक तामी आनंदन भारतीय मूल की हैं। हालांकि Malaysia news एजेंसी के मुताबिक गौशिगन और तामी दोनों मलेशियाई मूल के हैं। खैर, इतनी जानकारी के बाद कुछ दोस्तों से पता चलता है कि तामी आनंदन एक पार्ट टाइम मॉडल भी है। इसके अलावा तामी ने मेडिकल की भी पढ़ाई की थी। उसने मेडिकल लाइन में अपना करियर बनाने की बजाय मॉडलिंग में अपना करियर बनाने का फैसला किया। दूसरी तरफ गौशिगन पार्ट टाइम फोटोग्राफर के तौर पर काम किया करता था। खुलासे के मुताबिक लगभग तीन साल पहले यानी 2021 में गौशिगन एक इवेंट में फोटोग्राफी करने के लिए जाता है। यहीं पर गौशिगन की नज़र पहली बार तामी आनंदन पर पड़ती है। यहीं से दोनों की बातचीत का सिलसिला शुरू होता है और फिर दोनों एक दूसरे के साथ काम करने लगते हैं। बीतते समय के साथ इन दोनों की दोस्ती हो जाती है।
और दोस्ती के साथ साथ कुछ समय बाद ही इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। पुलिस द्वारा किए गए खुलासे के मुताबिक पिछले तीन साल से ये दोनों रिलेशनशिप में थे। दोस्तों के मुताबिक इन दोनों का रिश्ता काफ़ी अच्छा चल रहा था। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर इन दोनों का रिश्ता बहुत अच्छा चल रहा था तो अचानक से ऐसा क्या हुआ कि गौशिकन की मौत हो गई? इस बात का जवाब अगर कोई दे सकता था तो वो थी तामी आनंदन। इसलिए अब पुलिस वाले तामी की तलाश में लग जाते हैं और जब पुलिस की एक टीम को तामी के घर भेजा जाता है तो पता चलता है कि वह घर पर नहीं है। इधर पुलिस वाले अपनी जांच में लगे हुए थे। वहीं तामी के इंस्टाग्राम पर कुछ ऐसी वीडियो अपलोड की जाती है जिसे देखकर हर किसी के पैरों तले जमीन खिसक गई। वो वीडियो किसी और का नहीं बल्कि गौशिकन का ही था। उस वीडियो में तामी आनंदन साफ दिखाई दे रही थी। वीडियो में साफ दिखता है कि गौशिकन के हाथों और जांघों से खून बह रहा है। दूसरी तरफ तामी आनंदन भी परेशान दिख रही थी। दूसरी तरफ कमरे में एक और व्यक्ति है जो इस पूरी घटना को कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा है। वीडियो से पूरी कहानी समझ में नहीं आती है, इसलिए अब पुलिस वाले तामी आनंदन की तलाश तेज कर देते हैं। हॉस्पिटल वालों ने जानकारी दी थी कि इस लड़के को हॉस्पिटल तक एक लड़की लेकर आई थी, इसलिए पुलिस वाले अनुमान लगाते हैं कि इस लड़के को हॉस्पिटल तक लाने वाली कोई और नहीं बल्कि तामी आनंदन ही होगी। तामी आनंदन ही इस लड़के को लेकर हॉस्पिटल आई थी तो तामी आनंदन आसपास के इलाके में ही कहीं हो सकती है। इसी शक के आधार पर पुलिस वालों की कई टीमें तामी आनंदन का सर्च शुरू कर देती हैं। पुलिस की ये तरकीब काम आती है और लगभग चार घंटे बाद पुलिस वालों को पास के इलाके से तामी आनंदन मिल जाती है और उसे तुरंत गिरफ्तार कर लिया जाता है। पुलिस के मुताबिक जैसे ही पुलिस तामी आनंदन को गिरफ्तार करती है तो तामी खुद को बेकसूर बताना शुरू कर देती है। हालांकि जब पुलिस तामी से सख्ती से पूछताछ करती है तो तामी आनंदन स्वीकार कर लेती है कि गौशिकन के शरीर पर जो जख्मों के निशान थे वो उसी ने दिए थे। जब पुलिस वाले तामी आनंदन से पूछते हैं कि उसने कौशिकन की हालत ऐसी क्यों की, तो इस पर तामी कुछ ऐसे जवाब देती है जिसे सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है। तामी के द्वारा दिए गए बयान के मुताबिक इन दोनों का रिश्ता तो बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से तामी को लगने लगा है कि गौशिकन उसे समय नहीं दे रहा है। इसके अलावा तामी को शक होने लगता है कि कौशिकन शायद किसी और को प्यार करने लगा है। इस सोच के आने के बाद तामी के मन में जलन की भावना आ जाती है। इसी के बाद जब 12 मार्च 2024 को गौशिकन तामी के पास आता है तो किसी बात को लेकर इन दोनों के बीच एक बहस हो जाती है। इसी बहस के बीच तामी आनंदन एक चाकू निकालती है और गौशिकन की कलाई पर मार देती है। इससे गौशिकन की कलाई से बेतहाशा खून निकलने लगता है। अभी गौशिकन संभला भी नहीं था, तभी तामी दूसरा वार उसकी जांघों पर कर देती है। लगातार चाकुओं के वार से कौशिकन के शरीर पर काफी सारे जख्मों के निशान हो जाते हैं और बेतहाशा खून बहने लगता है। इंटरनेट पर वायरल वीडियो में दिखता है काफी खून बहने की वजह से कौशिकन लगातार दर्द से कराहता रहता है।
और मदद के लिए आवाज़ लगाता रहता है कि काफ़ी खून बहने की वजह से वह बहुत देर तक तड़पता रहता है और लगातार मदद की गुहार लगाता है। लेकिन ना तो तामी आनंदन और ना ही वह दूसरा व्यक्ति जो वीडियो शूट कर रहा था वह गौशिगन की मदद करते हैं। हालाँकि थोड़ी देर बाद तामी आनंदन कौशिगन के शरीर से निकल रहे खून को पट्टी बांधकर रोकने की कोशिश करती है, मगर वो नाकाम रहती है। पुलिस के सामने तामी द्वारा किए गए खुलासे के मुताबिक पहले तो तामी को लगता है कि यह जख्म गहरे नहीं है, थोड़ी देर में खून अपने आप ही बंद हो जाएगा। लेकिन जब कौशिगन की बॉडी से खून निकलना बंद नहीं होता है तो तामी आनंदन घबरा जाती है और फिर पहले तो वो पट्टी लगाकर खून रोकने की कोशिश करती है। इसी बीच जब कौशिगन की हालत बिगड़ने लगती है तो तामी आनंदन उसे लेकर पास के एक निजी अस्पताल में जाती है। क्योंकि गौशिकन की हालत ज़्यादा गंभीर हो चुकी थी, इसलिए अस्पताल वाले उसे एडमिट करने से मना कर देते हैं। इसी के बाद तामी आनंदन कौशिकन को लेकर साइबर जया हॉस्पिटल आ जाती है। ये हॉस्पिटल इन दोनों की लोकेशन से काफ़ी दूर था, इसलिए यहाँ आते आते काफ़ी देर हो जाती है। इस बीच कौशिगन की हालत भी ज़्यादा खराब हो जाती है। हॉस्पिटल में उसे सीपीआर देकर बचाने की कोशिश की जाती है, लेकिन आधे घंटे की मेहनत के बाद भी उसे बचाया नहीं जा पाता। इसी बीच मौका पाकर तामी आनंदन वहां से भाग जाती है। खुलासे के बाद पुलिस द्वारा तामी आनंदन को गिरफ्तार कर लिया जाता है। पुलिस द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक तामी आनंदन पर हत्याओं की धारा के तहत मामला दर्ज कर लिया जाता है और आगे भी इस मामले की जांच की जा रही है। पुलिस के मुताबिक इस पूरी घटना की वीडियो बनाई गई थी और उसे इंटरनेट पर अपलोड भी किया गया था। इसे माना जा रहा था कि इंटरनेट पर वायरल होने के लिए भी यह हत्या की गई होगी। अब इस हत्या का आखिर सच क्या है, ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा। आपको जानकारी के लिए बता दें कि गौशिकन के बड़े भाई की मृत्यु भी यही करीब आठ महीने पहले कैंसर की वजह से हुई थी। दोस्तों, आपके हिसाब से इस मॉडल को क्या सज़ा मिलनी चाहिए? आप अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।